दोस्तों जब हम किसी से बहुत दिनों बाद मिलते हैं, तो पहली चीज हम पूछते हैं, आप कैसे हैं? और अगर वो सामने वाला आपका close friend है, relative है, पहले तो आपको अपनी problems का पूरा बंडाराई खोल देगा आपको बताएगा, अरे मेरे जीवन में ये तकलीफ है, ये problem है, ये जहल रहा हूँ, ये जहल रहा हूँ और उसकी बाते सुनकर आपकी पंदरा problem और दिखाई देगी, आप भी उससे अपनी problem बताएंगे तो ऐसा करते करते कितनी सारी problems हम लोग जीवन में face करते हैं, सही है ना? हमने अकसर घरों पर देखा है, जब चार ladies मिलकर बाते करती हैं, तो problems ही problems की बाते करती हैं अच्छी बाते तो करती हैं, लेकिन साथ में उनकी problems वाली बाते जादा ही होती है अब मतलब दुनिया में हर जगह इतनी सारी problems है, तो उनका solution भी तो होता है ना? जी हाँ, मैं हमेशा कहती हूँ, समस्या है, तो समाधान भी है आपके जीवन में जितनी भी समस्याइं हैं, उसका एक अच्छूक उपाय लेकर मैं आपके सामने आई हूँ हम इसे all-in-one उपाय कहते हैं, आपकी सारी समस्याओं का सारी तकलीफों का नाश करने वाला एक अच्छूक उपाय छोटे बच्चे से लेकर बड़े बुजुर्गों तक जिन्हें भी तकलीफे हैं, मैं यकीन के साथ कहती हूँ कि हर इनसान के जीवन में हजारों तकलीफे हैं जी हाँ, अगर उन हजारों तकलीफों का इलाज आपको एक दिन में मिल जाए, तो कैसा रहेगा? जी हाँ, यही उपाय, यही इलाज लेकर मैं आज आपके पास आई हूँ, बहुती सरल सा उपाय है, इसे कीजिए और आपके जीवन में जितनी समस्याए हैं, उनको बाई-बाई बोल दीजिए, यह बहुती सरल उपाय है, बच्चों से लेकर बड़ों तक सब कर सकते हैं, बच्चे को पूछो तो स्कूल से लेकर कॉलेज, फ्रेंड सर्कल, पढ़ाई, उनकी खुद की ही सव प्रॉब्लम्स हो जाती है, टीनेजर से पूछो उनकी अलग प्रॉब्लम, पती से पूछो बिजनिस में प्रतीस परधी, हर जगह पे आपको मात देने के लिए लोग ख आपको लेना है एक खरबूजा, और लेना है एक पैन या मारकर, जो भी इस खरबूजे पर आप लिख सको, और लिखते जाएए अपनी प्रॉब्लम्स, जी हाँ, जहां से शुरू कर सकते हैं, जहां तक खतम कर सकते हैं, जितनी भी प्रॉब्लम्स आपको है, आप लिखते जाएए लिखते जाएए लिखते जाएए एक दिन में ही आपकी सारी प्रॉब्लम सारी समस्याएं सारी मुसीबते टल जाएगी आप यह उपाय करके देखिए बहुत ही जादा असरदार उपाय है तो आप इस तरीके कीजिए इसे शुरू कीजिए अगर आपके परिवार में चार सदस्य है तो चार खर्बूजे ले लीजिए सब लोग बैठ जाएए अपने अपने प्रॉब्लम सेब्रों सर कर लिख सकती है लिख लीजिए उसके बाद आपको करना है मंत्र उचारन जो आपकी प्रॉब्लम से जो आपकी समस्याओं से मुसीबतों से आपको छुटकारा दिलवाएगा वो प्रभावशाली मंत्र है जी हाँ आप आपने सारी प्रॉब्लम से इस पर लिख दी आपको एक खर्बूजा आपने इस खर्बूजे को ले जाकर किसी ताला या नदी में प्रभाहित कर देना है जब आप जब आप इस खर्बूजे को नदी में प्रभाहित कर रहे हैं सच्चे मन से पॉजिटिव माइंड के साथ इससे आप प्रभाहित कीजिए हाथ जोड़िए और जो भी आपकी तकलीफे आपको उसे चुटकारा पाना है ऐसा विचार अपने मन में रखिये सीधे चले आइए पीछे मुढ़कर नहीं देखना है आपको सीधे आप अपने घर, ओफिस, कॉलेज, स्कूल जहां जा रहे हैं वहां चले जाएए जहां आपको जाना है वह रास्ते पर आप पीछे मुढ को करने के लिए जिस मंत्र की आशक्ता है वो आपको मिलेगा इस स्क्रीन पर दिये गए नंबर से यह नंबर है हमारी जोतिशाचारेबजी का हमेशा आपकी हेल्प करने के लिए तैयार है जी हाँ आप उन्हें कॉल कीजिए अपनी समस्या बताइए अपना समाधान पाइए उन्हें उन्हें कॉल करके अपनी समस्या का समाधान पाया है तो आप पीछे क्यों हट रहे हैं आप भी उन्हें कॉल कीजिए अपनी समस्या का समाधान पाईए एक ही तो जीवन है उसे भी टेंशन में गुजारना है क्या आपको इस जीवन में जितनी भी कटनाईय हैं जितन दिल्वाएगा वो मंत्र भी बहुत ही सरल है आप एजी लिए उस मंत्र का उचारन कर सकते हैं आपको वो मंत्र लेना है वो मंत्र अलग-अलग होता है हर एक राशी के अनुसार होता है तो दोस्तों साधू तांत्रिक मौलवी ऐसे लोग अगर आपको दावा करते हैं कि वह आ वशीकरन एक बहुत बढ़ी प्रक्रिया है। जिसमें काफी सारे पैसे लग जाते हैं और ये एक बहुत बढ़ी प्रक्रिया है। जैसे शादी ब्या इन सब में खर्चे होते हैं वशी करण में उतने ही खर्चे होते हैं पर उसके फायदे भी बहुत अच्छे होते हैं वशी करण बहुत ही भारी प्रक्रिया है जिसे साधारन व्यक्ति नहीं कर सकता है इसे करने के लिए सिद्ध पुरुष ही चाहिए जिनक तो ये सिद्धियां प्राप्तों वही कर सकते हैं और ये बहुत लंबी और बड़ी प्रोसेस होती है तो जो भी आपको कहते हैं कि आप से कुछ हजारों लेकर वशीकरन कर देंगे आप उनके बहकावे में मत आईए अपना टाइम और पैसा बरबाद मत कीजिए तो आप अप को कोई भी बंदा ऐसा मिलता है जो आपसे ये करने का प्रोमिस करता है कि वशीकरन कर देगा ये कर देगा कुछ रुपयों में कुछ हजारों में मत कीजिए विश्वास चलिए तो इसी मंगल कामना के साथ कि आप इस मंतर का फाइदा उठा कर अपनी सारी समस्याव का अधान पाएंगे मैं आपसे विदा लेती हूँ जै माता दी